जय हिंद एवरीवन, कैसे आप सभी? आप सभी बच्चों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel that is Kartik Chaudhary पे। तो देखिए बच्चे, आज आपकी डेट हो चुकी है 27 मई, तो लगभग आपके अब 100 डे लेफ्ट बचे हुए। आपको जो टारगेट था कि NDA two two zero two two को जो आपकी एनडीए रिटर्न एग्जाम उसको क्वालिफाई करने का, तो बच्चे आज हम डिस्कस करेंगे कि फिजिक्स और बायोलॉजी में आप इस 100 डे को कैसे प्लान करें कि आप ज्यादा से ज्यादा बच्चे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पाए। देखिए मैं आपको कुछ अपनी स्ट्रेटेजी बताता हूं आपको, जिससे आप क्या करेंगे ज्यादा से ज्यादा बच्चे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे। ठीक है, जैसे बच्चे आज डेट हो चुकी है कितना आपका 27 मई, ठीक है, इसमें बच्चे 31 का आपका मंथ होता है, तो इसमें बच्चे आपके 5 डे, ठीक है बच्चे, फिर मई के बाद बच्चे आपके जून, फिर बच्चे इसके बाद जुलाई, फिर बच्चे इसके बाद क्या अगस्त, फिर बच्चे इसके बाद 4 सितंबर बेटे आपके क्या है एग्जाम। तो मतलब कितने डे बच्चे यहाँ पे 9 डे, यहाँ बच्चे आपके लगभग 4 डे आप मान ले, तो लगभग टोटल बच्चे आपको कितना हो गया, टोटल कंप्लीट 100 डे बच्चे आपके पास बचे हुए हैं। ठीक है, आपके पास 100 दिन बचे हुए हैं। तो सबसे पहले I hope सबने पढ़ना तो स्टार्ट कर ही दिया है। ठीक है, कुछ आपका लगभग 25 से 30% आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं। तो क्या करो बच्चे आपको मई के अभी 5 से 6 डे आपके लिए बच्चे बच्चे जून और जुलाई, देखिए जुलाई तक क्या करना है आपको अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेना चाहिए। ध्यान रखना जो आपका मई जो बचा हुआ है, जून और जुलाई तक आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। देखिए जो आपका सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए, ऐसे नहीं कि आप अगस्त में जाके कंप्लीट करोगे लास्ट अगस्त में, नहीं अच्छे लास्ट महीने में तो आपको क्या करना है, लास्ट में तो केवल और केवल अच्छे आपको रिवीजन करना है और मॉक टेस्ट देना है। ठीक है, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस हो सके आपको बच्चे लास्ट में प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, लेकिन अभी शुरुआत बच्चे आपका जुलाई के लास्ट एंड तक आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए विद पीवाईक्यू। ध्यान रखना, जैसे जैसे क्या सबसे पहले क्या कीजिए, जैसे आप कोई भी एक चैप्टर पढ़ रहे हो, जैसे आपने पढ़ा फिजिक्स में थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, तो पहले तो जो भी सर से आप पढ़ रहे हो तो सबसे पहले क्या कीजिए, साथ साथ में उसके क्वेश्चन लगाइए, डीपीपी सॉल्व कीजिए, फिर उसके बाद में थर्मोडायनेमिक्स के जितने भी पीवाईक्यू पूछे गए सब पीवाईक्यू को आप लगा के देखिए। इसी तरह का जैसे बायोलॉजी में आप चैप्टर पढ़े, जैसे आपने पढ़े बच्चे सेल, तो सबसे पहले सेल टॉपिक क्वेश्चन लगाइए, डीपीपी सॉल्व कीजिए, उसके बाद बच्चे उसके पीवाईक्यू लगाइए। ठीक है, ये आपकी अप्रोच होनी चाहिए। तो जैसे बच्चे अगर हम बात करें फिजिक्स में, तो सबसे पहले फिजिक्स में इंपॉर्टेंट चैप्टर कौन कौन से, थर्मोडायनेमिक्स हो गया, ऑप्टिक्स सबसे मोस्ट प्रोमिनेंट टॉपिक बच्चे, सब ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, इलेक्ट्रिसिटी, साउंड वाला, मैग्नेटिज्म, ये सारे चैप्टर बच्चे आपके कंप्लीट हो जाना चाहिए। इसी तरह बच्चे आपके किसमें बायोलॉजी में सेल हो गया, टिश्यू हो गया, ह्यूमन आई हो गया बच्चे, ये सारे जो इंपॉर्टेंट चैप्टर बच्चे ये सब आपके कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको देखिए एक तरह से आराम से आपको जो सिलेबस है आपको आराम से कंप्लीट करना है, ठीक है। जैसा टीचर बता रहा है उस तरह आराम आराम से आपको जुलाई तक एंड हो जाना चाहिए आपका सिलेबस कंप्लीट। देखिए सबसे ज्यादा बच्चे मार्क कहाँ पे, मार्क कहाँ पे खाते हैं कि सबसे पहले बच्चे टीचर पे बिलीव ही नहीं करते। तो जो भी टीचर से आप पढ़े बच्चे पहले उस पर बिल्कुल आंख बंद करके बिलीव कीजिए, क्योंकि वो बच्चे कई दिनों से बच्चे कितने आप जैसे कितने बच्चों को पढ़ा चुके हैं, ठीक है, कितने बच्चों को उन्होंने पढ़ा, पढ़ा चुका है, तो उसको पता चल गया कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, किस तरह बच्चों को गाइडेंस दी जाती है, तो उसको पता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या कीजिए, जुलाई तक आपका सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए। लेकिन जैसे आपको चैप्टर, एक चैप्टर आपने पढ़ा तो साथ साथ में आपने उसका रिवीजन कर लिया, फिर आपने कोई नेक्स्ट चैप्टर कंप्लीट किया, उसके बाद आपको उस जो नया चैप्टर पढ़ा उसका भी रिवीजन करना है, जो पीछे पहले पढ़ चुके हैं दोनों का आपको रिवीजन होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप आगे चैप्टर बढ़ते जा रहे हैं और पीछे का आपसे स्कैन डिलीट हो, होता जा रहा है, ऐसा नहीं बच्चे, सब चैप्टर के साथ साथ में आपको रिवीजन करना है। जुलाई तक आराम से अपना सिलेबस कंप्लीट कीजिए बच्चे। उसके बाद अगस्त में आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट, जितने ज्यादा हो सके मॉक टेस्ट लगाइए, पीवाईक्यू लगाइए, और जितने ज्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं उतने लगाइए, क्योंकि यहाँ पे अब आपको थ्योरी नहीं पढ़नी, अगस्त में आपको थ्योरी नहीं पढ़नी बच्चे, जो आपने कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं उनका आपको जितना ज्यादा अप्रोच हो सके उतनी आपको अप्रोच लगा लिए क्वेश्चन में, मतलब क्वेश्चन के थ्रू रिवीजन करना आपको। थ्योरी के यहाँ पे तो थ्योरी बेसिस में आपको रिवीजन करना है जुलाई तक, लेकिन उसके बाद में अगस्त में, पूरे अगस्त में आपको बच्चे क्या करना है, revision through the question MCQ. सितंबर बच्चे चार दिन है, चार दिन में तो कोई आप ऐसा तो है नहीं, है नहीं कि कोई नया चैप्टर पढ़ो बच्चे, लास्ट में कोई नया चैप्टर नहीं पढ़ा जाता, मतलब जो पढ़ा हुआ है उसको ही रिवाइज किया जाता है, ठीक है बच्चे। तो I hope आपको क्या करना है, ये स्ट्रेटेजी बच्चे फॉलो करनी है। सिर्फ सौ दिन रह गए आपके सपने को, सौ दिन रह गए बच्चे, आपको एनडीए खड़कवासला पुणे जाना है या नहीं जाना है, ठीक है, सीधी सी बात बच्चे, या तो फिर जो हमने सपना देखा है या तो फिर उसको जाने दो, या फिर बच्चे उसमें बिल्कुल जान लगा दो अपनी तरफ से, ठीक है। तो आपके पास सौ दिन बचे, जितना ज्यादा हो सके टाइम का एक एक सेकंड का यूटिलाइजेशन बच्चे आपको करना है, ठीक है। तो बिल्कुल की प्रिपरेशन बच्चे, बिल्कुल एक एक टाइम को वेस्ट मत कीजिए, एक एक सेकंड आपके लिए कीमती है, बिल्कुल जान लगा दो जो आपने सपना सोचा है उस बच्चे, ठीक है। तो बिल्कुल मेहनत कीजिए आराम से, कोई दिक्कत है तो वो भी बताइए। क्लासें बच्चे आपकी चली रही है, फिजिक्स की भी, बायोलॉजी में एक एक चैप्टर आपके कंप्लीट करा रहा हूँ, ठीक है। बायोलॉजी में सेल आपको कंप्लीट हो चुका है, टिश्यू वाले पे हम चल रहे हैं। और अगर हम बात करें बच्चे फिजिक्स में आपको पूरा थर्मोडायनेमिक्स कंप्लीट हो चुका है। तो डेली आप क्लासेस से जुड़िए, और भी टीचर पढ़ा रहे बच्चे, सबकी क्लासें लीजिए, ठीक है। तो बच्चे बस इतना ही आज की वीडियो में। अगर कोई चैनल पर नए हैं तो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर एक ही ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ फिर हम आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए बच्चे जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।